आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ bananachips की रेसिपी। अगर आपको सस्ते में केले की chips बनानी है तो ये वीडियो आपके लिए है। 10 से 15 मिनट लगेंगे इस bananachips को बनाने में। ना ही धूप में सुखाना है और ना ही कोई मेहनत करनी है। तो कम खर्च में और कम मेहनत में बनने वाली हेल्दी bananachips जो आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। तो चलिए आज की ये बहुत ही टेस्टी bananachips की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर कच्चे केले की chips बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 500 ग्राम कच्चे केले को ले लिया है। यहाँ पर आपको एकदम हरे वाले केले का ही इस्तेमाल करना है। अगर आपको थोड़ी सी मिठास चाहिए chips में तो केले के ऊपर जब हल्का सा पीलापन आ जाता है, जो केला कच्चा ही रहता है, आप उस केले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमें इस केले के छिलके को इस तरह से हटा देना है। आलू छीलने वाले मशीन या चप्पू से आपको इसके छिलकों को हटा देना है। और केले के ऊपर इस तरह से हल्की सी हरी परत रहनी चाहिए, जिससे केले की chips क्रिस्पी बनती है। अब यहाँ पर हमने सभी केले के छिलकों को निकाल लिया है। अब chips कटर से हम इसकी chips निकाल लेते हैं। chips बनाने के लिए आपको chips कटर का ही इस्तेमाल करना है, जिससे chips की थिकनेस जो है वो बराबर रहेंगी। यहाँ पर मैंने एक केले के chips को तो निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। तो इस तरह से हम सभी केले की chips को निकाल लेंगे। ये काम आपको थोड़ा जल्दी जल्दी करना है, वरना ये chips का कलर जो है वो काला पड़ने लगता है। तो यहाँ पर हमने सारी chips को रेडी कर लिया है। अब दूसरी तरफ मैंने एक बर्तन ले लिया है, जिसमें हम वन फोर कप पानी ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे और आधा छोटे चम्मच हल्दी डालेंगे, जिसकी वजह से मार्केट वाली chips जैसा ही इसका कलर आएगा। अब इस तरह से मिक्स करके हमें इसे साइड में रख देना है। अब दूसरी तरफ मैंने एक कढ़ाई में ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था, जो chips को फ्राई करने के लिए रेडी है। अब हम इस chips को एक एक करके इसमें डालेंगे और एकदम गरम तेल में chips को डालकर गैस की फ्लेम को हमें लो मीडियम कर देना है। हमें इस chips को मीडियम या फिर हाई फ्लेम पर फ्राई नहीं करना है, या हमें इसे धीमी आंच पर ही फ्राई करना है, इससे ये chips क्रिस्पी बनेंगी। इस तरह लगातार इसे पलटते रहेंगे और जब ये हल्की सी फ्राई हो जाए तब हमें गैस की फ्लेम को मीडियम कर देना है और हमने जो हल्दी वाला पानी बनाया था उसे इसके ऊपर स्प्रेड करना है। आपको बहुत ही सावधानीपूर्वक इसमें हल्दी वाला पानी डालना है।
और फिर इसे लगातार चलाना है और गैस के फ्लेम को फिर से लो कर देना है। और जब इसका कलर हल्का सा डार्क हो जाए तब तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर हमारी चिप्स जो है वो रेडी हो गई है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। इस तरह से हम दूसरी चिप्स को भी फ्राई कर लेते हैं। इस तरह मीडियम लो फ्लेम पर जब चिप्स हल्की सी फ्राई हो जाए तब हमें हल्दी वाला पानी डालकर इस चिप्स को क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। तो हमने दूसरी चिप्स को भी फ्राई कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सारी चिप्स को फ्राई करके रेडी कर लिया है। तो जब ये चिप्स ठंडी हो जाए तब आप इसे एयर टाइट बॉक्स में भर के स्टोर करके रख सकते हैं। तो आज की हमारी ये bananachips की रेसिपी आपको कैसी लगी वो कमेंट में ज़रूर बताना। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और बाजू में एक छोटी सी घंटी आएगी, उसे भी प्रेस करें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। तो चलिए अब मिलते हैं ऐसी एक नई और यूनिक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.